मज़ीद ऐसी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी हर वीडियो आपको मिल सके।
अस्सलाम वालेकुम, welcome to Mr DYS channel. मैं हूं सोहेल अहमद। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक्टिव एक्टिव और PassiveVoice को। एक्टिव और PassiveVoice की सीरीज़ हम शुरू करेंगे और आज हम डिस्कस करेंगे Present Simple Tense की पैसिव को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। activeVoice और PassiveVoice का पहले तो हम कॉन्सेप्ट समझेंगे कि ये इस्तेमाल क्यों होती है, PassiveVoice जो है इस्तेमाल क्यों होता है। PassiveVoice सबसे पहले तो जो फर्स्ट पॉइंट है वो है कि जब हमें सब्जेक्ट जो डूअर ऑफ वर्क है, काम करने वाला, हु परफॉर्म्स action, उसका पता हमें ना हो कि कौन परफॉर्म कर रहा है। एक पॉइंट ये, और दूसरी पॉइंट ये कि सब्जेक्ट जो है डूअर ऑफ वर्क वो नेसेसरी ना हो, इम्पॉर्टेंट ना हो, इसलिए भी हम यूज़ करते हैं। सेकंड पॉइंट ये है। और थर्ड पॉइंट कि हम जो ऑब्जेक्ट होता है एक्टिव सेंटेंस में, जो ऑब्जेक्ट होता है उसके ऊपर हम फोकस करना चाह रहे होते हैं, उसके ऊपर हम फोकस करते हैं। इसका एक एग्जाम्पल है, बेल इन्वेंटेड द टेलीफोन, ये एक्टिव सेंटेंस है, बेल इन्वेंटेड द टेलीफोन, और पैसिव है the telephone was invented by Bell. तो एक्टिव सेंटेंस जो है बेल इन्वेंटेड द टेलीफोन, यहाँ पे जो बात हो रही है वो बेल की हो रही है, ग्राम बेल की। और सेकंड जो है पैसिव सेंटेंस, उसमें हम बात कर रहे हैं टेलीफोन की। तो मैंने जैसे आपको बताया कि एक activeVoice में जो ऑब्जेक्ट होता है हम उस पर फोकस करना चाह रहे होते हैं ज़्यादा सेंटेंस में, तो इसलिए भी हम पैसिव यूज़ करते हैं। और इसके अलावा सब्जेक्ट का हमें पता ना हो तभी भी हम यूज़ करते हैं, और इसके अलावा सब्जेक्ट इम्पॉर्टेंट ना हो तब तब भी हम यूज़ करते हैं। For example, rice is grown in Pakistan, rice is grown in Pakistan, ये एक्टिव सेंटेंस, ये पैसिव सेंटेंस है। तो इसका एक्टिव कैसे होगा? People of Pakistan और farmers of Pakistan grow rice in Pakistan. तो यहाँ पे देखिए इम्पॉर्टेंट नहीं है सब्जेक्ट यहाँ पे लगाना, तो इसलिए ये पैसिव में ऐसे जो सेंटेंसेस होते हैं हम पैसिव में यूज़ करते हैं, क्योंकि ये अंडरस्टूड होता है कि फार्मर्स और people of Pakistan grow rice. और इसमें एक और बात भी है कि एग्जैक्टली हमें पता नहीं है कि कौन ग्रो करते हैं, तो इसलिए हम PassiveVoice यूज़ करते हैं।
एक और example, our house was built in 1990। तो यहाँ पे भी देखिए ये passive voice है तो नेसेसरी नहीं है सब्जेक्ट को लगाना, इसलिए ये हम पैसिव में ऐसे किस्म के सेंटेंसेस हम यूज़ करते हैं। और बाय फ्रेज लास्ट में हम यूज़ करते हैं बाय फ्रेज, तो बाय फ्रेज अगर ज़रूरी नहीं है तो हम नहीं लगाते, क्योंकि जो डूअर ऑफ वर्क होता है, सब्जेक्ट होता है, वो हम बाय फ्रेज के साथ लगाते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो बाय फ्रेज होता है तो ऑब्जेक्ट हो जाता है, क्योंकि सब्जेक्ट जो ऑब्जेक्ट होता है वो सब्जेक्ट की जगह पे हम यूज़ करते हैं। पैसिव सेंटेंस बनाने के लिए ये ज़रूरी है स्टूडेंट्स के लिए कि उनको टेंसेस जो है आने चाहिए। अगर आपको टेंसेस नहीं आ रहे तो आप प्लेलिस्ट में जाके टेंसेस के वीडियोस देखें और वहाँ से सीखें। पैसिव में हम जो टेंसेस नहीं इस्तेमाल करते वो परफेक्ट कंटिन्यूस टेंसेस, जिसमें बिन और सिंस फॉर यूज़ होता है, उनकी पैसिव नहीं होती। और उसके बाद Future continuous tense की पैसिव नहीं होती, और उसके बाद टू बी टेंसेस जो तीन है उनकी पैसिव नहीं होती। ये तीन, ये सात टेंसेस हो गए जिनकी पैसिव नहीं हो रही। और passive voice के जो बेसिक रूल्स हम फॉलो करते हैं, passive voice में third form of a main verb हम यूज़ करते हैं। पूरी पैसिव में जो भी टेंस हो, मॉडल verb हो या टेंस हो, अगर हम पैसिव करेंगे तो थर्ड फॉर्म हम यूज़ करते हैं। और इसके अलावा पैसिव में ट्रांजिटिव verb हम उसकी पैसिव करते हैं, इंट्रांजिटिव verb की पैसिव नहीं करते। अगर ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव verb आपको पता नहीं है तो आप प्लेलिस्ट में जाके ये वीडियो देखें, मैंने बनाया है ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव verb पे वीडियो। तो पैसिव इन पे इस्तेमाल होती है। अभी हम स्टार्ट करते हैं Present simple tense की पैसिव को। Passive voice में एक्टिव सेंटेंस का जो ऑब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट की जगह पे रखते हैं और उसके बाद हेल्पिंग वर्ब्स यूज़ करते हैं और उसके बाद third form of a main verb, उसके बाद बाय फ्रेज हम यूज़ करते हैं। और passive voice में जो हेल्पिंग वर्ब्स होते हैं, हेल्पिंग वर्ब्स हर टेंस के डिफरेंट होते हैं और वो वो ज़रूरी है कि वो हमें याद हो, नहीं तो सेंटेंसेस गलत हो जाएंगे। तो एक एग्जांपल है I teach English, ये एक्टिव सेंटेंस है। I teach English, I subject है और टीच verb है और इंग्लिश ऑब्जेक्ट है। तो इसकी पैसिव हम ऐसे करेंगे, इंग्लिश जो ऑब्जेक्ट है इसको हम पहले रखेंगे सेंटेंस में, English is taught by me.
Present simple tense के जो हेल्पिंग वर्ब्स हैं पैसिव में वो हैं इज़, एम, आर। इज़ हम यूज़ करते हैं सिंगुलर के साथ, he she it single name के साथ। आर हम यूज़ करते हैं प्लूरल के साथ, you we they double names के साथ, और एम हम यूज़ करते हैं आई के साथ। तो is am are helping verbs हैं प्रेजेंट सिंपल के पैसिव में। तो यहाँ पे इंग्लिश जो है वो सिंगुलर है, तो इसलिए हम पैसिव जब करेंगे तो इज़ लगाएंगे। इंग्लिश इज़ और टीच का थर्ड फॉर्म टाट, और इसके बाद बाय फ्रेज, बाय लगा के जो सब्जेक्ट प्रोनाउन है आई है, इसका हम ऑब्जेक्ट प्रोनाउन लगाएंगे मी, तो ये पैसिव हो जाएगा English is taught by me. कुछ और example, they perform speech, speech is performed by them. We celebrate party, party is celebrated by us. उसके बाद है she invites her, she invites her, her का सब्जेक्ट प्रोनाउन शी है तो इसकी पैसिव होगी she is invited by her. और उसके बाद एक और सेंटेंस है he comes to class, he comes to class, इसकी पैसिव नहीं होगी क्योंकि मैंने आपको बताया कि पैसिव में सिर्फ ट्रांजिटिव verb की पैसिव होती है और इंट्रांजिटिव verb की पैसिव नहीं होती। तो कम जो है वो इंट्रांजिटिव verb है, इसकी पैसिव नहीं होगी। Present simple tense के एक्टिव सेंटेंसेस की इंट्रागेटिव और नेगेटिव की पैसिव कैसे करते हैं, एक example, you teach English, English is taught by you, do you teach English, is English taught by you, you do not teach English, English is not taught by you, do you not teach English, is English not taught by you. आप इसी तरह सेंटेंसेस बना सकते हैं इंट्रागेटिव और नेगेटिव पैसिव में। उम्मीद है कि आपको वीडियो ये आ, समझ आ जाएगी। अगर नहीं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं या फेसबुक पे पेज है वहाँ पे पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो तक खुदा हाफिज़।